Hey guys, welcome back to another video. और आज है आठ नवंबर, तो फिलहाल मतलब मुझे ब्लॉग एडिट कर, करना है एडिट करना है। पचास रुपए का जो कम, मतलब चैलेंज था पचास रुपए में वन डे, तो उसका वीडियो एडिट करना है। बट अभी हम कुछ ऐसा कर रहे हैं, घर पे हूँ तो आज हम और हमारे मामा जी मतलब बिरयानी बना रहे हैं घर पे, तो सोचा एक व्लॉग बनाते हैं और उसमें हम लोग किस तरह बनाते हैं इसकी थोड़ी सी रेसिपी बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छी लगे तो Like भी करके जाना। तो आज है आठ मार्च, तो अभी शाम के सात बज के इक्कीस मिनट हो रहा है। सो चलो व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और फिलहाल बस ऐसे ही नॉर्मली व्लॉग कर रहा हूँ, बस एकदम रैंडमली। तो अभी फिलहाल यहाँ पे हम लोगों ने देख सकते हो ये हमारा दही है और यहाँ पे चिकन है। और इसमें सबसे फर्स्ट स्टेप होगा कि ये इसको क्या बोलते हैं, ये जिंजर गार्लिक पेस्ट इसमें मिलाना है।
जिंजर
ये वन के जी चिकन है, इसको मैंने धो लिया है, सबसे पहले धुल चुका है ये। अब इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट मिलेगा, ये स्मिथ एंड जोन्स का आता है। पाँच पाँच वाले दो सैसे डालने हैं आपको इस तरह से, देख सकते हो। ये सबसे बेस्ट होता है, इसमें दस रुपए के लेके आ जाओ वो ज़्यादा अच्छा होता है, आपको ज़्यादा तीन तड़ाम नहीं करना पड़ता है।
एक किलो और ये दही।
और ये मीठा दही है, अप्रॉक्स डेढ़ या दो सौ ग्राम डाल सकते हो आप एक किलो में, दो सौ ग्राम तक डालो ज़्यादा सही रहता है। और थोड़ा सा इसमें सपरेटा दही भी डालेंगे, थोड़ा सा उसको खटास जो होती है वो थोड़ी उभर के आएगी, इसकी वजह से हम लोगों को। और देख सकते हो, और जो जो मसाले लगेंगे इसमें चिकन मसाला और बिरयानी मसाला देख सकते हो, इसमें सारे हम लोग लाए हैं, देख सकते हो। ये बिरयानी मसाला है, नॉर्मल सा कोई भी आप ले सकते हो किसी भी ब्रांड का। और चिकन मसाला हो गया, गरम मसाला, सब चीज़ें लानी है। और ये हम लोगों ने डाल दिया है चिकन मसाला इसमें। इसको हम लोग मैरिनेट करने के लिए रखेंगे कितने, आधा घंटे, आधा घंटे हम लोग रखेंगे इसको मैरिनेट करने के लिए।
हाँ,
फिर आधे घंटे बाद इसको चढ़ेगा ये कढ़ाई कुकर में, भगोने में,
कढ़ाई में।
कढ़ाई में। ये गरम मसाला है, इतना डाल सकते हो आप लोग आवश्यकता के अनुसार। पाँच रुपये वाला पाउच मतलब एक्सट्रीमली ख़त्म ही करना है, थोड़ा सा बचा देना तो ज़्यादा अच्छा होगा।
एक नींबू
और एक नींबू, मतलब खट्टा जो जैसे कि ये होता है सपरेटा दही, तो इसकी वजह से कम आती है, तो नींबू डाल दो तो कंप्लीट हो जाता है।
बढ़ाने
और नमक भी पड़ेगा,
डालना,
तो ये रहा नमक।
और मसाला भी निकालना पड़ेगा, हल्दी मिर्चा,
तो ये नींबू पड़ रहा है, मतलब अप्रॉक्स एक बड़ा नींबू डाल सकते हो इसमें, तो थोड़ी खटास ज़्यादा आ जाएगी। और एक किलो मुर्गा है तो इसमें अप्रॉक्स एक किलो चावल आप पुलाव ले सकते हो बिरयानी वाले, दावत का ले लो, इंडिया गेट का ले लो, या नॉर्मल ले लो जो नॉर्मल आपकी शॉप पे मिलता है, अस्सी रुपये सत्तर रुपये किलो जो आता है नॉर्मल सा, देख सकते हो इस तरह से कुछ। इसमें कुछ बीज गिर जाएंगे नींबू के, तो वो हटाने पड़ेंगे। तो मिर्च इसमें एक डेढ़ चम्मच डाल सकते हो, ये नॉर्मल सा छोटा वाला चम्मच। और थोड़ा सा घर की पिसी हुई है मतलब, तो आपको कलर थोड़ा सा अलग लगेगा, येलो कलर का। ये गरम मसाला है,
हल्दी, धनिया पाउडर,
धनिया पाउडर, अच्छा धनिया पाउडर है,
हल्दी,
हल्दी इसमें होगी।
ये भी घर के पीसे।
हाँ सब मतलब जितना भी हमारे यहाँ मतलब जितने भी गरम मसाले होते हैं सब घर के पिसे हुए होते हैं, तो उसी हिसाब से क्वांटिटी में डालना। जैसे कि आप लोकल शॉप से लाते हो तो वो कम अच्छी क्वालिटी का होता है, तो इस हिसाब से। अब इसको पूरा मैश करना है इस तरह से, काफ़ी अच्छे से करोगे, मतलब आप अप्रॉक्स आधा घंटा रख देना तो ज़्यादा अच्छा हो जाता है। जब तक दही पूरा इस पे चिकन पे लग ना जाए तब तक आपको पूरा मैश करते रहना है। तो ये देख सकते हो ये मैरिनेट हो गया है। और आप कोई बाउल में करना, बड़े कटोरे में तो ज़्यादा सही होगा। तो उससे मतलब ये होता है ना कि आप थाली वगैरह में करोगे तो उसमें फैल जाता है। बाउल में आधे घंटे रख दो तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसको आप रख देंगे आधा घंटे के लिए, है ना, आधा घंटा रखना है तो आधे घंटे रख देंगे। फिर इसको स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट स्टेप।
रुक जा रुक जा, नमक डालते चलो।
अभी इसमें नमक भी डालना, ओ नमक अप्रॉक्स सकते हो एक किलो चिकन है तो इसमें तीन चम्मच कि दो चम्मच,
तीन चम्मच।
तीन चम्मच। ये छोटा वाला जो नॉर्मल टी स्पून होता है, तो तीन चम्मच डालना है नमक टाटा का। इसको भी फिर से मैरिनेट करना है।
अब इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे, फिर आधे घंटे बाद इसको स्टार्ट करेंगे इसका नेक्स्ट स्टेप। सो गाइस मतलब आधे घंटे हो चुके हैं, आधे घंटे ज़्यादा हो चुका है और मैं भी नहा के आ चुका हूँ। इतनी ज़्यादा गर्मी होने लगी कानपुर में। एंड फिलहाल अभी का सीन कुछ ऐसा है, मतलब हम पेस्ट करने वाले हैं। मतलब प्याज ये काटा हुआ है, कितने गुथिया है प्याज?
चार
चार चार पाँच गुथिया, इतना प्याज हो जाएगा। मतलब ये इतना बड़ा प्याज की गुथिया पाँच है।
गैस लाइटर।
और टमाटर भी इस तरह है टमाटर। सो फिर ये देख सकते हो ये प्याज है, पांच गुथिया प्याज काट लिया है। और ये टमाटर की मतलब अभी ग्रेवी बनानी है, तो इतना टमाटर निकाल लिया खाने के लिए बिरयानी में। और ये टमाटर मतलब प्याज है, छः गुथिया, पाँच छः गुथिया प्याज कर लिया है। मतलब आप अपने हिसाब से डालते हो आपके घर पे कितना पड़ता हो। और टमाटर की ग्रेवी इसमें करना ही है, मतलब मिक्सी में आप इस तरह से ये खोल के देख सकते हो, इतना बारीक काट के अभी इसको हम पूरा इसका पेस्ट बना लूँगा। तो वैसे दोस्तों इस तरह कुछ आपका पेस्ट हो जाएगा। और बिल्कुल एकदम बारीक करना हो कर लेना अपने हिसाब से। सो यहाँ पे दोस्तों कढ़ाई स्टार्ट मतलब चालू कर दी है। इतना ऑयल आप डाल सकते हो रिफाइंड, मतलब अप्रॉक्स बड़े दो चम्मच डाल सकते हो, है ना। हाँ, और इतना पूरा प्याज डालना है। ये पांच कुतिया प्याज डाला हुआ है इसमें, देख सकते हो पांच कुतिया प्याज पड़ा है। और एक कुतिया मतलब अप्रॉक्स बचा लिया था थोड़ा सा। तो रिफाइंड में बनाओगे बिरयानी तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। मतलब अगर आप सरसों का तेल यूज़ करोगे उसमें थोड़ी सी स्मेल आती रहती है सरसों के तेल की, इसमें थोड़ा सा काफ़ी बिरयानी का टेस्ट अच्छा आएगा। और देख सकते हो तेज आंच में चलाना तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो इस प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने तक, मतलब हल्का सा ब्राउन कलर आने तक आपको फ्राई करना है। और अब इसमें डालेंगे तो क्या डालना है, टमाटर की ग्रेवी।
टमाटर का गिरे।
अब इसमें टमाटर पूरा डालना है।
ये क्या ये कैसे सेट हो गया?
सेट हो गया लग रहा है,
सेट कैसे हो गया?
अरे
ओरिजिनल है टमाटर के नहीं? <laughs> ओरिजिनल है मगर ठंडा था ना, नहीं ठंडा था ना।
ज़्यादा ओरिजिनल है। अच्छा हाँ, सो ऐसे तो टमाटर इसमें डाल दिया, टमाटर ग्रेवी।
ये तो
अब इसको थोड़ा सा फ्राई होना है, फ्राई होने तक वेट करना है। सो गाइस दोस्तों इस तरह से कलर आ जाएगा आपको। पाँच पाँच मिनट दोनों स्टेप बाय स्टेप करना है। पाँच मिनट प्याज को भूनना है और फिर टमाटर डाल के इसकी ग्रेवी अच्छे से तैयार करनी है। अब ये मेल्ट वाला पूरा जो इसके मैरिनेट करने के लिए रखा था चिकन, इस तरह से पूरा इसको डाल देना है इसके अंदर अच्छे से। ये देख सकते हो अच्छा खासा मैरिनेट हो गया। अप्रॉक्स पौन घंटा ये रखा होगा, आधे घंटे लिए रखा था, बट जितना ज़्यादा मैरिनेट कर दो उतना ज़्यादा अच्छा होगा चिकन के लिए। देख सकते हो।
और हम लोग थोड़ा सा अलग बना रहे हैं कुछ इसको बिरयानी का पूरा पूरा प्रॉपर टेस्ट देने के लिए। अब हम लोग सब्जी इसको अलग पकाएंगे और इसका जो चावल होगा वो अलग पकाएंगे। फिर आपको दिखाएंगे किस तरह मतलब हल्का चावल पका के फिर इसके ऊपर डालेंगे, आपको बताएंगे पूरा प्रोसीजर। सो गाइस देख सकते हो आपको थोड़ा सा कंछुल चलाते रहना है तो इस तरह से मिल जाएगा प्रॉपर। आप देख सकते हो अच्छे से मिल गया है। दो तीन मिनट चलाना है डालने के बाद। तो देख सकते हो तो पानी जो होता है जो मसालों में लगा रहता है बर्तनों में, तो वो डाल लेना पूरा ग्रेवी के लिए, मतलब यूज करना है पूरा। हाँ मतलब ये सब्जी का उसको ढक देना है। ढकने के बाद इस तरह कुछ हो जाएगा, ढकने दो। अब कितनी देर तक के लिए इसको खोलना है? अब पंद्रह मिनट बाद इसको ओपन करेंगे।
दस पंद्रह मिनट बाद।
तो यहाँ पे ये पूरा मतलब भगोना है। तो एक किलो चावल की बिरयानी बन रही है, तो चावल को इसमें यहाँ पे कर दिया है। तो देख सकते हो पानी अप्रोक्स आधा पूरा भगोना है और ये कम से कम तो आठ या दस लीटर का भगोना होगा। तो इसमें चावल अलग बनेंगे और ये ग्रेवी मतलब सब्जी अलग बन रही है। अब इसको मिक्स करके पूरा बिरयानी का टेस्ट दिया जाएगा। तो पानी में क्या क्या डाला है, कितना, और
इसमें जीरा और काली मिर्च
काली मिर्च कितनी डाली है,
दस पंद्रह पीस और जीरा थोड़ा सा एक चम्मच डाला और नींबू डाला, एक एक नींबू डाला।
हाँ, और जीरा कितना डाला, एक चम्मच, और नींबू, हाँ मतलब हल्का सा गुनगुना हो जाए पानी तब आपको मतलब थोड़ा सा सामान डालना है।
हाँ,
इलायची डालनी है पाँच छः पीस, बड़ी वाली, बड़ी वाली नहीं, नॉ, नॉ, नॉर्मल सी जो चाय में डालते हैं।
पाँच छः पीस छोटी
और दो नींबू डालने हैं, दो या एक नींबू डाल सकते हो थोड़ा सा।
एक नींबू डाला
और इसमें इलायची डालनी है दस पंद्रह बीस दाने, और एक चम्मच जीरा डाल सकते हो। मतलब मामा ने डाल दिया तो मैं बता नहीं पाया, तो ये बता रहा हूँ अब चीज़। और ये चावल हो गए, अब इसको चावल डालें, चार चम्मच नमक भी, उसमें नमक नहीं डालना ना अभी, डाल दी कितना, उसमें नमक कितना डालना था,
और और चार चम्मच नमक डाल दिया। अब इसमें चावल डाल देते हैं। उसमें नमक डाला था डेढ़ स्पून,
डेढ़ चम्मच, डेढ़ चम्मच उसमें डाल दिया। और इसमें चम्मच चार चम्मच नमक, मतलब चावल में नमक ज़्यादा पड़ेगा जो उसका चावल बनेगा, हाँ पानी इसका ज़्यादा है।
चार चार, हाँ क्योंकि पानी ज़्यादा है ना
सो गाइस देख सकते हो, और इसमें सब्जी पक गई है। और अभी इसमें मिर्च डाले थे दो मिनट पहले, खड़े मिर्च डालने हैं पूरे, आपको पूरा एक एक मिर्चा डालना, बस बीच से फाड़ के डालना है इस तरह से। देख सकते हो बीच से फटा हुआ है हल्का सा, इस तरह से डालना है। और चावल भी आ गया है, पकने वाला है बस पूरा सा। देख सकते हो सब्जी अलग बनाई है। आप इसी के ऊपर चावल डाल देंगे निकाल के, इसी के ऊपर
इस पे।
इस पे ये, ये डालेंगे ग्रेवी, मतलब ये सब्जी निकाल के इस पे डाल देंगे और थोड़ी देर भाप में रखने देंगे, रख देंगे। तो देख सकते हो चावल निकाल रहे हैं इससे, इसके पानी से, मतलब इस तरह से कुछ रहेगा। देख सकते हो चावल को निकाल रहे हैं यहाँ पे। तो अभी पूरा पानी निकाल लेंगे। इसका पानी यूज में रहेगा कि नहीं रहेगा? फेंका बेकार बेकार, बस चावल में टेस्ट आ गया नमक वमक इस टाइम में है। और सब्जी बस पकने वाली है। और यहाँ पे रायता रेडी कर रहे हैं। तो देख सकते हो मीठा दही है, थोड़ा सा सपरेटा टाइम में जो खट्टा होता है इस टाइम में।
चिकन फिर एक लेयर चावल।
तो यहाँ पे इस तरह डाला गया इसका जो सब्जी है, और ये चावल निकाल लिया गया था इसमें एक प्लेट में। तो उसमें क्या किया, पूरा पानी फेंक के तो एक लेयर मतलब नीचे सब्जी डाली गई है, चावल डाला, चावल फिर सब्जी फिर चावल फिर सब्जी, मतलब देख सकते हो लेयर टाइप पूरा बनाया गया है।
चावल चावल
अब यहाँ पे मसाला तैयार कर रहे हैं, जो बिरयानी में ऊपर से पानी छिड़का जाता है उसको मसाला बोलते हैं बिरयानी। तो यहाँ पे बिरयानी मसाला डालना है, गोल्डी कंपनी का है, गोल्डी। तो देख सकते हो अभी, और मतलब शॉर्ट नहीं ले पाया था, मतलब मैं थोड़ा इधर उधर हो गया था, इधर उधर हो जाता हूँ।
उधर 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 हो जाते हो।
<laughs> तो देख सकते हो हाथ में लेके डालने से ज़्यादा सही रहता है, परफेक्शन मतलब परफेक्ट पड़ता है इस तरह से। और तेल ये समझ सकते हो, इसमें भी एक डेढ़ चम्मच तेल होगा, दो दो चम्मच सब्जी बनाने में लग गया और डेढ़ चम्मच लग गया पानी जब चावल इसका बन, बनाया जाता है, चावल इसको उबाला जाता है। और ये समझ लो पूरे प्रोसेस में ढाई सौ ग्राम ढाई सौ ग्राम ढाई सौ ग्राम नहीं तो दो सौ ग्राम तेल लग जाता है पूरे प्रोसेस में, पूरा बिरयानी बनने तक।
हम्म
और एक घंटे का वक्त तो लगना ही लगना है।
इसको ढक दो।
अब इसको ढक देते हैं। मसाला इसमें डाल दिया, इसमें हल्का सा बस फ्राई करना है, तेल में डाल के मसाला साला डाल के गर्म करके इसमें से ऊपर से डाल देना है। इस तो मसाला ऊपर से पड़ा हुआ है। अब इसको थोड़ी देर हाफ मतलब भाप में हो जाने दो, फिर इसको परोसेंगे तो आपको दिखाएंगे मतलब सीधा टेक्सचर क्या आता है। सो इस देख सकते हो ये फाइनल निकला पूरा
फाइनल टच।
फाइनल टच। ये लेयर बाय लेयर लगाई गई थी पूरी, तो इस तरह से अब इसको परोस रहे हैं। सो दोस्तों इस तरह कुछ टेस्ट आएगा। और थंबनेल में आपने फोटो देखी होगी किस तरह इसका पूरा प्लेट पे सजेगा, तब समझ में आएगा। तो चलो इसको एंजॉय करते हैं।
जीजा को दो पहले फटाक से, जीजा खाएं।
तो रायता ये है, रायता प्याज, चलो।